फियल, फ़र्टिलाइजर और फार्मा, इसकी सप्प्लाइचेन, उसमें भी बाताएं आ रही हैं, जिने हैं हम अपना विश्वस निया मानते थे, पता चला कि जरूरत के समय वो हमारे साथ नहीं खड़े थे। इस कठिनाई के समय पुराना वाग के सिद्ध हुआ, आप फ्रेंड इन नीड, इस फ्रेंड इन डीड, मुझे खुशी है कि भारत इस चनोती पुर्ण समय में अपने पैसिपिक आइलेंड मित्रों से कंद से कंदा मिला कर खड़ा रहा। भारत में बनी वैक्सिर हो या जरूरत की दवाईयां, गेहु हो या चीनी, भारत अपनी ख्रमताओं के अनुरुप्ट, सभी साथी देशों की मदद करता रहा। एक्सलेंसीज, जैसे मैंने पहले भी कहा है, मेरे लिए आप लार्ज ओसन कंट्रीज हैं, small island states नहीं, आपका यमास अगर ही भारत को आपके साथ जोडता है। भारत के विचारधारा में, संपुन वीश्व को परिवार के तरह देखा गया है। बसुधैव कुटुम कम, इस मूल मंत्र हमारी प्रेणा है। इस साल चल रही हमारी G20 Presidency की थीम भी, बसुधैव कुटुम कम के उस सिध्धान के प्रकाश में, बन अर्थ, बन फैमिली, बन फ्यूचर, वो भी इसी विचारधारा पर आधारित है। इस वर जन्वरी में हमने, वैस अप साउथ, ग्लोबल साउथ, वैस अप ग्लोबल साउथ समीट का आउजन किया। आपके प्रतिनित्यों ने इसमें भाग लिया। अपने विचार साजा किये, और इसके लिए मैं आपका अभिनदन करता हूँ। भारत ग्लोबल साउथ की चिंताओं, उनकी अपेक्षाओं और उनकी अकांशाओं को जी ट्वेंटी के जरिये विश्व के समक्ष पहुचाना अपना दाइत्व मानता है। एक्सलेंसी, पिछले दो दिनों में, जी सेवन आउट्रेट समिट में भी मेरा यही प्रहत्न था। इस एक्सलेंसी, मार्क ब्राउन, जो वहाँ पर पैसिपिक आइलेंड फोरूम का प्रतिनिदी तो कर रहे थे, वे इसके साक्षी हैं। एक्सलेंसी, क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर भारत ने महत्मकांशी लक्ष सामने रखे हैं। मुझे खुशी है, कि हम इन पर तेजी से काम कर रहे हैं। पिछले साल, UN Secretary General के साथ मैंने, Life, Mission Life, और जब मैं Life क्याता हूँ तब, Life का मेरा मतलब है, Lifestyle for Environment, लांच किया। मैं चाहूँगा कि आप सभी भी इस मुमेंट से जुड़े। भारत ने International Solar Alliance और CDRI जैसे इनिशेटिव लिये हैं। मैं समझता हूँ कि Solar Alliance के साथ आप मैं से ज्यादातर देश जुड़े हैं। मेरा विश्वास है, CDRI के प्रोग्रेम्स को भी आप useful पाएंगे। मैं सभी को इनिशेटिव से जुड़ने के लिए भी आमंतरित करता हूँ। excellencies, food security को प्राथ्मिक्त देटे हुए, हमने nutrition को और वातावान सवरक्षन को भी ध्यार में रखा है। वर्ष 2023 को युएन ने अंतर राष्टिय मिलेट वर्ष गोशित किया है। भारत ने इस सूपर फूड को स्री अन्न का दर्जा दिया है। इनकी खेती में कम पानी लगता है और उनमें nutrition भी अधीक है। मेरा विश्वास है कि मिलेट आपके देशों में भी sustainable food security सूलिश्जित करने में बड़ा योगदान दे सकते हैं। excellencies भारत आपके प्रातिक्ताओं का सम्मान करता है। आपका development partner होने पर गर्व महसुस करता है। मान भी सहायता हो या फिर आपका विकास भारत को आप भरोसे मन partner के रूप में देख सकते हैं। विश्वास कर सकते हैं। पाउल का कन्वेंशन सेंटर, नावरु का वेस्ट मैनेजमेंट प्रोजेक्ट, फीजिक ए सैकलोन प्रभावित किसानों के लिए बीज और किरिवास का solar light project, यह सभी इसी भावना पर आधारित हैं। हम बिना किसी संटूश के अपनी क्षमताएं और experiences आपके साथ साधा करने के लिए तयार हैं। digital technology हो या space technology, health security हो या food security, climate change हो या environment protection हो, हम हर तरह आपके साथ है, excellencies, आपकी तरह हम multilateralism में विश्वास रखते हैं। free, open और inclusive Indo-Pacific का समर्थन करते हैं। सभी देशों के संप्रभूता और अखंडत्ता को सम्मान करते हैं। Global South की आवाज भी UN सुरक्षा परिशद में बुलंदी से उठनी चाहिए। इसके लिए आंतराष्ट्य संस्थाओं का सुधार हमारी साजा प्रात्फिक्ता होनी चाहिए। हिरोशेमा में अस्ट्रेलिया, अमेरिका और जपान के साथ क्वाड में मेरी विश्टार से बात हुई है। इस बात्चित में इंडो-पैसिफिक शेत पर विशेश फोकस दिया जा रहा है। क्वाड की बैटरक में हमने पलाओ में रेडियो एक्सेस नेटवर्क आरे एन लगाने पर निरने लिया है। हम प्यूरलिटिकल फॉर्मेट में पैसिफिक आइलेंड देशों के साथ सब अगयदारी बढ़ाएंगे। एक्सेलेंसीस मुझे खुशी है कि फीजी की उनिवर्सिटी अफ साथ पैसिफिक उसमें सस्टेड़बल कोस्टल एंड ओसन दिसर इंस्टिटूट स्कोरी की स्थापना हुई है। यह इंस्टिटूट सस्टेड़बल डवलप्मेंट में भारत के अनुभवों को पैसिफिक आइलेंड देशों के विजन से जोडता है। आरेंड के साथ साथ यह क्लाइमेट चेंज की चुनोतियों का समाधान करने में भी उप्यूगी है। आज कोरी को चवदा देशों के नागरिकों के कल्यान, प्रगती और समृद्धि के लिए समृद्धित करने में मुझे खुशी है। उसी तरह मुझे खुशी है कि स्पेश टेकलोलोजी का राष्ट्रिया और मानुविये विकास में उप्योग के लिए वेबसाइट का लॉंच हो रहा है। इसके जरिये आप इंडियन सटेलाइट्स नेटवर्च से अपने देश का रिमोट सेंसिंग डाटा डाउनलोड कर सकेंगे, अपनी अपनी राष्ट्रिय विकास की ओजनाओं में इसका उप्योग कर सकेंगे। एक्सलेंसी, अब मैं आप सभी के विचार जानने के लिए उच्छुक हूँ, एक बार फिर, आज इस समिट में भाग लेने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।